डियर स्टूडेंट, स्वागत करते हैं आपका अपने YouTube channel prime study material में। तो बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं class 10th poetry का चैप्टर छठवां। तो हमारे चैप्टर का नाम है Amanda. Amanda यानी पर यहाँ पर एक ये Amanda जो है एक लड़की का नाम है, यानी किसी लड़की का नाम है Amanda। यानी इसके बारे में हम जानेंगे, मतलब यहाँ पर Amanda एक लड़की का नाम है, यानी उसके माता जो है उसे बहुत डांटती। देखिए यहाँ पर उसकी माँ डांट रही है, पिता डांट रहे हैं, इसके बारे में कुछ नहीं दिया है। तो आप चाहे माता माता डांटती हैं ये बोलिए, या फिर उसके पिता डांटते हैं, मतलब पेरेंट्स को बोल सकते हैं। ओके, तो मतलब जहाँ पर उसकी माता जो उसे हमेशा डांटती रहती हैं और वो सोचती है कि यह लोग मुझे कितना बंधन में रखते हैं, काश मैं इन लोगों से बहुत दूर चली जाऊँ, किसी दूर मतलब किसी देश में चली जाऊँ जहाँ पर मैं अकेली रहूँ, मैं मतलब मुझे कोई रोकने टोकने वाला ना हो, मतलब यही सब सोचती है। तो देखिए इसमें कुछ बताने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये पैरा ऐसा है ना कि मतलब जब हम पढ़ाएंगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। ठीक, तो चलिए बिना देर के चलते हैं अपने पैरे पर, ये स्टार्ट करते हैं। दिया है do not bite your nail Amanda. देखा, do not bit मतलब जो है चबाना, योर मतलब अपना, नेल्स मतलब नाखून, Amanda मतलब Amanda उस लड़की का नाम है। Do not bite your nails Amanda, Amanda अपने नाखून को मत चबाओ। नहीं, उसकी माता कह रही है कि तुम अपने नाखून को मत चबाओ चबाओ Amanda. Do not a hunch your shoulders Amanda, यानी जो है अपने कंधों को मत झुकाओ Amanda। हंच मतलब होता है झुकाना, शोल्डर्स मतलब कंधा, Amanda मतलब लड़की का नाम है। यानी उसकी माँ कह रही है कि Amanda अपने कंधों को मत झुकाओ, यानी झुकाकर मत बैठो। Stop that slouching and sit up straight. देखिए कंधा झुकाकर बैठना छोड़ दो, एकदम सीधे बैठो Amanda। देखिए स्लो स्टॉप that स्लोचिंग मतलब झुकाना, यानी अपने कंधे को झुकाकर मत बैठो, एंड सिट अप स्ट्रेट यानी सीधा बैठो Amanda। दूसरे पैराग्राफ पे चलिए देखिए, there is languid immeasurable sea, हरे रंग का एक शांत समुद्र, where the sole inhabitant is me, जहाँ एक जहाँ का एकमात्र निवासी मैं हूँ, यानी जो हरे रंग का समुद्र है वहाँ का मैं एक मात्र निवासी हूँ। ए मैरमेड यानी ए मैरमेड डिफरेंटली ब्लिसफुल, यानी मैं एक जलपरी हूँ और धीरे धीरे आनंद पूर्वक चल रही हूँ। यानी वो सोच रही है काश मैं मैं एक जलपरी होती और धीरे धीरे चलती। मतलब देखिए फिर से देखिए, there is languid immeasurable sea, हरे रंग का एक शांत समुद्र है, where the sole inhabitant is me, जहाँ एकमात्र कि मैं निवासी हूँ। ए मैरीमेड डिफरिप्टिंग ब्लिसफुल, यानी मैं एक जलपरी हूँ और धीरे धीरे आनंद पूर्वक चल रही हूँ, यानी उसके बारे में मतलब वो सोच रही है। तीसरा देखिए, did you finish your homework Amanda, क्या तुमने अपना कार्य समाप्त कर लिया है Amanda। फिर उसकी माता कह रही है कि Amanda क्या तुमने अपना पूरा कार्य जो है समाप्त कर लिया है। Did Did you tidy your room Amanda, क्या तुमने अपने कमरे को साफ कर लिया है अमांडा। टिडी मतलब होता है साफ करना, यानी उसकी माता फिर बोल रही है कि अमांडा क्या तुमने अपने जो है रूम को साफ कर लिया है। I thought, मैं सोचती हूँ, I told you to clean your shoes Amanda, मैंने तुम्हारे, तुमसे तुम्हारे जूते साफ करने के लिए कही थी अमांडा। फिर उसकी माता कह रही I thought, मैं सोच रही हूँ, I told मैंने, मैंने कहा था, यू मतलब तुमसे, क्लीन मतलब साफ करना, your shoes यानी तुम्हारे जूते अमांडा, यानी मतलब उसकी माँ बोली मैंने तुमसे तुम्हारे जूते साफ करने के लिए कही थी अमांडा। फिर आगे देखिए, I am an orphan roaming the street, काश मैं एक अनाथ होती तो, यानी इतना प्रेशर उसकी माँ उसे दे रही, मतलब चौबीस घंटा जो है उसके निगरानी में रख रही है, सब कुछ मतलब कह रही है, तो सोच रही है काश मैं अनाथ ही होती, इससे अच्छा तो मैं अनाथ ही होती। वो कह रही है कि काश इससे अच्छा मैं अनाथ ही होती और गाड़ियों पर जो है सड़कों पर घूमती रहती, यानी वो सोच रही है काश इससे अच्छा मैं अनाथ ही होती और जो है गाड़ियों पर मतलब सड़कों पर घूमती। I pattern soft dust, I pattern soft dust with my hushed bare feet, यानी अपने दबे हुए नन्हे पैरों से कोमल धुआं पर आकृति बना रही होती। यानी जो बोल रही है कि मतलब अमांडा सोच रही है काश मैं अनाथ होती और गाड़ियों में सड़कों पर घूमती रहती और अपने दबे हुए नन्हे पैरों से कोमल धुआं पर आकृति बना रही होती। फिट मतलब होता है पैर, यहाँ पर देखिए पैटर्न मतलब होता है इसे आकृति बनाना। माई हस्ड यानी अपने पैरों से, बेर मतलब होता है धुआं यानी कोमल धुआं ना, ठीक। The silence is golden, शांति मूल्यवान है। The freedom is sweet, और स्वतंत्रता सुखद है। यानी वो बोल रही है कि शांति जो है मूल्यवान है और जो स्वतंत्रता है वो बहुत सुखद है। पैराग्राफ देखिए दिए हैं, do not eat that, do not eat that chocolate Amanda, उस चॉकलेट को मत खाओ अमांडा। उसकी माँ फिर कह रही है कि अमांडा उस चॉकलेट को मत खाओ। रिमेंबर your acres Amanda, अपने आपने मुझसे जो है को याद रखो अमांडा, यानी अपने मुहासे को याद रखो अमांडा, यानी जो है उसके देखिए अकेंस मतलब होता है मुहावसा, यानी उसके चेहरे पर मुहावसा निकला था, इसलिए उसकी माँ बोल रही है कि अमांडा उस चॉकलेट को मत खाओ, अपने चेहरे पर जो मतलब तुम्हारे चेहरे पर जो मुहा-, मुहावसा निकला है इसको याद रखो। Will you please look at me, क्या तुम कृपया मेरी तरफ देखे देखोगी, यानी उसकी माँ कह रही है क्या तुम कृपया करके मेरी, मेरे तरफ देखोगी। When I am speaking to you Amanda, जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ अमांडा, यानी जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ अमांडा तो तुम प्लीज़ मेरी तरफ देखो, यानी उस सर झुका कर बैठी है तो उसी वही उसकी माँ बोल रही है कि जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ तो तुम मेरी तरफ देखो। यहाँ पर अगर आप देखिए I am Rapunzel, यानी आकाश में एक परी होती, यानी फिर वह सोच रही है काश में आकाश में एक परी होती। I have not a crore, तो मैं किसी चीज़ पर ध्यान नहीं देती। Life in a tower is tranquil, देखिए। <coughs> Life in a tower is tranquil and rare, यानी जो है बोल रही है कि काश मैं एक परी होती, I have not a care, तो मैं किसी चीज़ पर ध्यान नहीं देती। Life in tower in tranquil and rare, मीनार पर जो जीवन होता है वह चिंता मुक्त और दुर्लभ होता है। यानी सोच रही है काश मैं पक्षी होती और मतलब किसी भी चीज़ को मतलब ध्यान न देती, और जो मीनार पर जो जीवन होता है वह चिंता मुक्त और क्या होता है, दुर्लभ। रेयर मतलब होता है दुर्लभ, ट्रैंक्विल मतलब होता है चिंता मुक्त, यानी चिंता मुक्त और दुर्लभ होता है। I will certainly never let down my bright hair, मैं किसी किसी भी परिस्थिति में अपने चमकीले बालों को कभी न गिराती। यानी मैं किसी मतलब कोई भी परिस्थिति होती बट मैं अपने चमकीलों को बालों को कभी न गिराती। देखिए ब्राइट मतलब तो चमकीला, हेयर मतलब जो है बाल, डाउन मतलब गिर, नीचे गिराना, माई मतलब मेरा, नेवर मतलब कभी नहीं। यानी मैं किसी भी सर्टेन मतलब तो परिस्थिति में किसी भी परिस्थिति में अपने चमकीले बालों को कभी न गिराती। लास्ट पैराग्राफ पर चलते हैं, क्या बोले, स्टॉप that, देखिए stop that sulking at once Amanda, रुको रुको मुँह फुलाना बंद करो अमांडा। उसकी माँ कह रही स्टॉप मतलब रुकना, दैट की सल्किंग एट वंस, सल्किंग मतलब होता है फुलाना, मुँह फुलाना, एट वंस अमांडा, यानी उसकी माँ कह रही है कि रुको मुँह फुलाना बंद करो Amanda. You are always so moody Amanda, तुम सदैव गुस्से में रहती हो अमांडा। यानी उसकी माँ कह रही है, मूडी मतलब होता है गुस्सा, ऑलवेज मतलब हमेशा। उसकी माँ कह रही है कि अमांडा तुम हमेशा गुस्से में रहती हो। एनी वन वर्ल्ड थिंक, कोई भी जो है व्यक्ति अगर सो, कोई भी व्यक्ति थिंक मतलब होता है सोचना, कोई भी व्यक्ति सोचेगा कि दैट मतलब कि I nagged at you Amanda, कि मैं तुम्हें सता सताया हूँ, मतलब मैं तुम्हें सताती हूँ अमांडा। यानी उसकी माँ कह रही है कि तुम हमेशा जो है गुस्से में रहती हो, अगर कोई व्यक्ति तुम्हें देखेगा तो यही बोलेगा कि जो है मैं तुम्हें हमेशा सताती रहती हूँ। तो I hope आप लोगों को चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों के साथ अपने शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।